गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम हिंदी पाठ्य पुस्तक के दूसरे पाठ सुभागी को पढ़ेंगे और उसके सार तत्व को समझेंगे। यह पाठ सुभागी की कहानी है, जो छोटी उम्र से ही संघर्ष करके जीवन जीती है। प्रेमचंद जी द्वारा लिखित कहानी आज के दौर में बहुत ही प्रासंगिक है। हमारे समाज में आज भी लड़के लड़कियों में भेद किया जाता है। लड़कियों को कमज़ोर समझा जाता है। इसका सबसे बड़ा दुष्प्रभाव यह हुआ है कि भारत में लड़कों की तुलना में लड़कियों की संख्या निरंतर कम होती जा रही है। आइए इस पाठ को विस्तार से समझते हैं। सुभागी हर काम में निपुण थी और उसका भाई रामू कामचोर और आवारा। सुभागी की शादी के कुछ दिन बाद ही उसके पति की मृत्यु हो जाती है और वह अपने माता पिता के पास रहकर उनकी सेवा करती है और खेती बाड़ी का काम संभालती है। सुभागी के प्रति रामू का व्यवहार बहुत बुरा था। वह सुभागी की देखभाल नहीं करना चाहता था। सुभागी माता पिता के साथ रहते हुए सुबह सवेरे उठकर कूटने पीसने लगती, चौका बर्तन करती, गोबर थापती, खेत में काम करने जाती, दोपहर को आकर जल्दी जल्दी खाना बनाकर सबको खिलाती और रात में अपनी माँ के सिर में कभी तेल डालती, कभी उसके शरीर को दबाती। वो हर संभव अपने माता पिता की सेवा करने की कोशिश करती थी। परंतु रामू का व्यवहार उसके प्रति कठोर था। ये सब देखकर सुभागी के पिता तुलसी महतो ने रामू को अलग करने का फैसला किया। गाँव के मुखिया सजन सिंह ने रामू को समझाने का प्रयास किया, परंतु रामू ने एक न मानी। सुभागी अलग रहकर अपने माता पिता की सेवा करने लगी। इसी बीच उसके पिता की मृत्यु हो जाती है। मृत्यु के बाद वह उसके अंतिम क्रिया के लिए मुखिया सजन सिंह से कर्ज लेती है। उस कर्ज को चुकाने के लिए सुभागी दिन रात मेहनत करती है। उसकी कार्य शक्ति और हिम्मत को देखकर लोग आश्चर्य प्रकट करते थे। दिन भर खेती बाड़ी का काम करती, रात को आटा पीसती और महीने के तीसवें दिन सजन सिंह को पैसे लौटाने पहुँच जाती थी और बहुत जल्द ही उसने सजन सिंह का कर्ज चुका दिया।
गाँव के लोग उसकी तारीफ़ करते नहीं थकते थे। गाँव के लोगों ने उसे देवी की संज्ञा दी। अंत में सज्जन सिंह ने अपने बेटे के बहू के रूप में सुभाई, सुभागी को अपनाकर उसका जीवन संवारने की कोशिश की। Thank you.